मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। जब जब ये पंक्तियाँ जुबां पर आती हैं तो हमें अच्छा लगता है और साथ ही जब राजनीतिक परिवर्तन भारत को एक नई दिशा और बड़ी सोच देने का वादा करते हैं तो देश के नागरिक उस सोच, विचारधारा और नई पॉलिसीज के वादों को देखते हुए बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं। पर जब हमारा ध्यान हाल ही में हुई Mumbai प्रेस क्लब में एक press conference की तरफ जाता है तो फिर हम ये क्यों सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि अभी रास्ता तो सही तय किया है पर मंजिल अभी बहुत दूर है। इन प्रश्नों की कश्मकश के साथ हम आपका ध्यान ले जाते हैं UTI Mutual Fund की ओर। यूनिट ट्रस्ट ऑफ india से तो आप भली भांति वाकिफ ही हैं। ऐसे में unit trust of India mutual fund unit trust of India से निकलकर रजिस्टर हुआ था sebi के साथ 1 फरवरी 2003 में, जिसके चलते इसने भारत की जनता को UTI Mutual Fund की काफी स्कीम्स बेची हैं और ऐसा कहा जाता है कि इस संस्था ने सरकारी संस्थाओं को काफी हद तक प्रॉफिट भी कमा कर दिया है, जिसके चलते अगर ऑनलाइन सोर्सेस को देखा जाए तो आज की डेट में State Bank of India, Life Insurance Corporation of India, Bank of Baroda, Punjab National Bank का काफी बड़ा स्टेक है UTI Mutual Fund में। इन सब चीजों को सुनने के बाद आज सवाल ये आता है कि क्यों all India UTI AMC officers association UTI mutual fund की Disinvestment को लेकर कर्मचारी क्यों लड़ रहे हैं कोर्ट में। तो ऐसे में आइए ले चलते हैं आपको सीधा press conference पे।
uti संस्था को दुनिया जानता है और जब हम UTI Mutual Fund की बात करते हैं तो हमारे जहन में ये आता है यूलिप प्रोडक्ट्स और उसके बाद उसका जो मार्गदर्शन किया जाता है वो sebi के थ्रू किया जाता है, जो कि एक ऑटोनोमस गवर्निंग बॉडी के नाम से भी जानी जाती है। ऐसे में क्या ऐसा हो गया जो ये 2010 से लेकर आप जिस प्रतिक्रिया को चला रहे हैं और कोर्ट में जूझ रहे हैं कि आ, इस तरीके का Disinvestment ना किया जाए UTI Mutual Fund को लेकर, क्या कहना है उस पर?
दो मिनट में मैं बात करता हूँ कि 63 में यूनिट ट्रस्ट ऑफ india का जन्म हुआ, वो स्टैच्यूट था, आप जिसको कहते हैं एक ऑटोनोमस बॉडी, हाँ सही था। लेकिन अब 2002 में भारत सरकार में अटल बिहारी वाजपेयी गवर्नमेंट के वक्त उसको रिस्ट्रक्चरिंग किया और यूनिट ट्रस्ट के अंदर within the framework of unit trust of India उन्होंने यूनिट ट्रस्ट म्यूचुअल फंड का एसेट मैनेजमेंट कंपनी का एक संस्था कायम की। उस संस्था का गठन करते वक्त उन्होंने एलआईसी, बैंक्स, बैंकों में state bank, Punjab national bank और बैंक ऑफ बड़ौदा, इन चार संस्था का इस्तेमाल किया जो गवर्नमेंट की है। तो गवर्नमेंट ऑफ india के चार संस्थाओं ने UTI Mutual Fund को जन्म दिया, Parliamen में चर्चा की और वहाँ पे ये कहा गया कि इसकी ओनरशिप ये 51% से ज्यादा भारत सरकार की ही रहेगी। मतलब यूनिट ट्रस्ट ऑफ india वो एक यूनिट ट्रस्ट है, वो भारत सरकार की है और म्यूचुअल फंड भी भारत सरकार का है, लेकिन उसका स्पॉन्सरशिप ये चार म्यूचुअल फंड की है, मतलब चार बैंकों की है। अब उन्होंने 2010 में क्या किया कि डिसइन्वेस्टमेंट किया और डिसइन्वेस्टमेंट करते बेकानूनी या असंवैधानिक तरीके से किया। वो अमेरिकन टी रोवे प्राइस नाम की जो म्यूचुअल फंड है उसको सिर्फ तीन लाख बीस हजार रुपए में हैंडओवर कर दिया। ये बहुत गलत था। तो ये संसद के पास गए नहीं, हम हाईकोर्ट में गए, हाईकोर्ट ने कहा आप बहुत देरी से आए हैं इसलिए अभी हम Supreme Court में हैं। Supreme Court ने इस दस बीस साल में जो कुछ हुआ है वो मामला Supreme Court के सामने है। अभी जो uti का आज की हालत है वो वैसे देखा जाए तो uti है। आपने सही कहा कि uti में लोगों का पैसा है। पहले यूनिट स्कीम होती थी, आजकल म्यूचुअल mutual fund में स्कीम है। अब वो म्यूचुअल फंड किसी विदेशी हाथों को देना और गलत ढंग से देना, बेकानूनी देना, ये हमें ऑब्जेक्शन करते हैं। और इसलिए हमने कहा कि अब TATA mutual fund इसको लेना चाहता है, ये मार्केट में खबरें हैं, तो हम अभी से आगाह करते हैं कि TATA सन और TATA mutual fund को अगर uti बेचना है तो संसद के पास जाओ, संसद में चर्चा करो। कानून ये कहता है Repeal Act 2002 में जो हुआ कि संसद के पास सारा अधिकार है, इसलिए दीपम को और प्राइम मिनिस्टर को कोई अधिकार नहीं है, uti के चेयरमैन को और uti के बोर्ड को कोई अधिकार नहीं है।
ऑब्वियसली आप दीपम का जिक्र कर रहे हैं जिसपे आप बता रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी एक अपना रोल प्ले करता है। खबर है जिसमें आप प्राइम मिनिस्टर का नाम ले रहे हैं, ये किस तरीके से पता लगा कि ये प्रोसेस फॉलो हो रहा है, या इसके लिए भी कुछ आरटीआई का प्रोसीजर फॉलो किया, या किस तरीके से आप आकलन कर रहे हैं?
जी देखिए, दीपम नाम की जो संस्था है वो सरकार के आईएएस ऑफिसर्स है। वो क्या करते हैं, पब्लिक सेक्टर हो, बैंक हो, इंश्योरेंस हो, ऑयल हो या uti हो, इसको बेचने की बारी आती तो उनको बोलते हैं। लेकिन उनको जब तक प्रेसिडेंट ऑफ india की तरफ से कोई ऑथराइजेशन नहीं होता है, प्रेसिडेंट ऑफ india कब ऑथराइजेशन करेगा? जब Parliamen में पार्लियामेंट्रियन के साथ लोकसभा राज्यसभा में डिबेट होती है, वहां पे रेजोल्यूशन पास होता है, वो रेजोल्यूशन गवर्नमेंट ऑफ india की तरफ से प्रेसिडेंट को जाएगा, प्रेसिडेंट फिर ऑथराइज करेगा, तब जाके दीपम को पावर आएगा। आज की तारीख में ऐसा कोई पावर दीपम को नहीं है। आईडीबीआई बेचने के लिए पावर नहीं है और uti बेचने के लिए पावर नहीं है। ये देश की संस्था है।
जिस देश में जो है ब्यूरोक्रेसी से भी बड़ी पॉलिटिकल सुपरमेसी है जो कि इंस्ट्रक्शन पे फॉलो करती है, तो किस तरीके से आप इस पे एक दिशा दे रहे हैं कि किस तरीके से आप इसका आकलन कर रहे हैं?
ब्यूरोक्रेसी अपने आप में नहीं कर रही है। ब्यूरोक्रेसी के पहले नीति आयोग पेपर तैयार करता है, पेपर जाता है कैबिनेट के पास अप्रूवल के लिए, मतलब प्राइम मिनिस्टर के पास जाता है। पूरा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी नहीं होता है। कैबिनेट कहते हैं इन प्रिंसिपल अप्रूव्ड, वो ऑर्डर बनती है दीपम के लिए, Parliamen के लिए जाना चाहिए, नहीं जाते, दीपम के पास जाते हैं, दीपम काम शुरू करता है। तो executive has become more powerful than the government. Prime minister ने इन प्रिंसिपल अप्रूवल कहा, दीपम ने एग्जीक्यूशन चालू किया। तो ये सरासर बेकानून है, असंवैधानिक है। इसको हम चैलेंज Supreme Court में कर रहे हैं। हम अभी भी कह रहे हैं, और जाओ ना Parliamen के पास, कानून तो उन्होंने बनाया है, कानून में तब्दीली लाना है तो उनके पास जाओ।
आपका कहने का मतलब है कि जो करना है करो, पर जो प्रोसीजर्स हैं उनको फॉलो किया जाए।
संविधान ये कहता है कि संसद के पास सारा अधिकार है, प्राइम मिनिस्टर है प्राइम मिनिस्टर, लेकिन प्राइम मिनिस्टर को संसद के पास जाना चाहिए।
जहां ये बताया जाता है कि डिसइन्वेस्टमेंट्स तब की जाती हैं या तो जो पब्लिक सेक्टर यूनिट है वो लॉस मेकिंग हो या फिर किसी तरीके का आगे पैसे आने का सरकारों के पास, क्योंकि सरकारें भी अपना डिसइन्वेस्टमेंट करती हैं ताकि उनके पास मैक्सिमम मनी आए और वो और नए इंफ्रास्ट्रक्चर की एक्टिविटीज में लगा सके। तो ऐसे में इसको देख करके आपकी क्या राय है?
डिसइन्वेस्टमेंट करना एक गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, हर किसी गवर्नमेंट की होती है, लेकिन यहाँ तो मुनाफा कमाने वाली insurance company, banking company, UTI, public sector, oil, railway, सभी का डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है या डिसइन्वेस्ट के नाम पे बेचा जा रहा है और बेचा भी कौड़ियों के दाम में बेचा जा रहा है। तो ये कोई परमिशन प्राइम मिनिस्टर को नहीं है।
इससे आपत्ति क्या निकल करके आती है कि ये डिसइन्वेस्टमेंट का प्रोसीजर राइट नहीं है या फिर प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन का डिसइन्वेस्टमेंट किया जा रहा है और ताकि उनके वर्कर्स जो हैं ऑब्वियसली एक प्राइवेट सेक्टर यूनिट का हिस्सा बन जाएंगे। ये इस चीजों की आपत्ति है जो आपकी एसोसिएशन उठा रही है।
ये प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर की बात नहीं है, ये भारत सरकार के जो कानून बने हैं संसद ने, संसद को आपने लटका दिया है और आप निर्णय ले रहे हो।
तो सर ऑब्वियसली सुपरमेसी तो फिर अगेन जो है गवर्नमेंट पॉलिटिकल लीडर के पास ही जाती है जिसके अंडर वो कंट्रोल रहता है।
गवर्नमेंट पॉलिटिकल लीडर ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं गवर्नमेंट गवर्नमेंट होती है, संसद ये सुप्रीम है। Prime minister cannot decide the sale of any public sector unit without the consent and authorisation of the president of India. हम जुडिशरी में विश्वास करते हैं तो इस देश में संविधान सुप्रीम है, संसद सुप्रीम है, वैसे Supreme Court भी सुप्रीम है। रिजर्व बैंक ऑफ india और sebi, इनको संविधान के तरीके से चलना है। यहाँ पे sebi नहीं काम कर रहा है, यहाँ पे इसलिए uti में गड़बड़ी होती है, इसलिए अदानी के ग्रुप ऑफ कंपनीज में गड़बड़ी हुई है। अदानी के ग्रुप ऑफ कंपनी में जो कर्जा दिया है उसको rbi ने मॉनिटर किया नहीं है और 42 टाइम जब अदानी के शेयर्स बढ़ गए और उसको प्लेस करके rbi देखता नहीं है कि स्टेट बैंक कर्जा दे रहा है, एलआईसी कर्जा दे रहा है, ये पब्लिक का पैसा है। देश का सबसे बड़ा mutual fund था एक वक्त, आज वो 8वें नंबर पर mutual fund है और फिर भी वो अच्छा है। और यहाँ का जो सीईओ है रहमान, उसको आज 12.5 करोड़ की तनख्वाह है और उनकी निगरानी में आज uti नंबर 1 से लेके नंबर 8 पे चला गया है। और TATA Mutual Fund है, अगर वो उसको खरीद रहा है तो ये रहमान को पूछना पड़ेगा कि भाई अदानी के पास आपके पैसे हैं वो वापस लाओ। और DHFL Dewan housing finance company में 2000 करोड़ स्कैम चल रहा था, तब रहमान की टीम वहां पे इन्वेस्ट कर रही थी। तो हम सवाल पूछते हैं सरकार से, क्या रहमान को आपने बख्शा क्यों और कब आप अदानी का पैसा जो uti का है, जनता का है, उसको रिकवर करेंगे? और हमारे ऑफिसर्स जो सर्विस कंडीशन को सेटल करने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके स्केल्स, उनके 10 साल से वेज रिवीजन नहीं हो रहा है, वो कब देंगे? ये सारे सवाल हम Supreme Court में खड़ा कर रहे हैं।
इसमें दो पहलू जुड़े हैं। सबसे पहला तो जो आपकी जो एसोसिएशन बनी है uti की, जो ऑफिसर्स एसोसिएशन है, इसका मेन उद्देश्य और मोटो क्या है?
हम यूनिट ट्रस्ट ऑफ india में बरसों से काम कर रहे हैं। क्लास थ्री है, क्लास फोर है, ऑफिसर्स है, उसमें भी ग्रेड्स है, तो ऊपर से नीचे तक हम uti के लिए काम करते हैं। uti में जनता की संपत्ति है, उसका संरक्षण करना हमारा काम है। लेकिन हमारी जो सर्विस कंडीशन है वो रिजर्व बैंक ऑफ india में जैसे तय होती है वैसे तय होने का कानूनन प्रावधान है और जिसके लिए एक सैंक्टिटी है, कानूनन Parliamen में उसको प्रोटेक्ट किया है। अब रहमान उसको हमारे लिए प्रोटेक्शन नहीं दे रहे हैं, इसलिए हम कोर्ट में हैं और हम चाहते हैं कि देश की जनता की संपत्ति रखने वाली uti ये देश की रहे, ये किसी को बिकी नहीं जाए असंवैधानिक तरीके से, यही हमारा कंसर्न है।
तो सर, ऐसे में UTI mutual fund को लेकर आज किस चीज़ को उजागर करने निकले हैं?
हाँ, मेरा नाम पवन कुमार अब्रोल है। मैं UTI AMC Officers Association का जनरल सेक्रेटरी हूँ। आज जो हमने ये मीटिंग press conference बुलाई है, इस विषय में बुलाई है कि uti का जो स्टेक जो पहले टी रो को बेचा गया वो टोटली illegal था, क्योंकि जो uti की स्थापना हुई है वो Parliament एक्ट के थ्रू हुई है ना। तो अगर कोई भी चेंजेस करने हैं तो आपको Parliamen के पास जाना जरूरी है। लेकिन जब टी रो को हमारा स्टेक बेचा गया वो illegal था। हमने उसके बारे में uti की मैनेजमेंट को लिखा, गवर्नमेंट को लिखा, लेकिन कुछ उन्होंने उसका कॉग्निजेंस नहीं लिया। हमने एसोसिएशन बनाई इस uti में, पहली एसोसिएशन म्यूचुअल फंड में बनी, और फिर हम ये चीज पब्लिक के सामने लाए, गवर्नमेंट के सामने लाए, तो मैनेजमेंट ने हम लोगों के ऊपर एक्शन लिया, लेकिन हम लोग डटे रहे और फिर हमने इसके ऊपर केस फाइल किया। तो वो केस 2015 में किया है, अभी सुनवाई के लिए Supreme Court में आ गया है और हमें उम्मीद है कि हम पूरी तरह से उस केस में जीतेंगे, क्योंकि हम सत्य के साथ हैं।